हेलो एवरीवन, हे गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आपका fee exemption के ऊपर, जो कि आपके लिए बहुत मायने रखता है, बहुत ज़रूरी है। या फिर अगर आपने असाइनमेंट सबमिट कर दिया है देन आप अपना स्टेटस कैसे चेक करोगे, क्लियरली आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। या फिर बात हो आपके एग्ज़ाम फॉर्म के ऊपर या फिर री रजिस्ट्रेशन के ऊपर, तो सब इस बार इस वीडियो में आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो को कंप्लीट देखिए और चलिए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास लगातार पहुंचता रहे। और हाँ, आपको मैं साथ ही साथ इन्फॉर्म कर दूं कि यहाँ पे आपको मिल जाता है फ्री में हैंड रिटन सॉल्व असाइनमेंट, चाहे आप किसी भी कोर्स के हो या फिर आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट latest update हो या फिर आपके टर्म एंड एग्जामिनेशन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सीरीज ऑफ विद सोल्यूशन, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, साथ ही साथ आप हमारे साथ इस social media के थ्रू भी जुड़ सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हमारे साथ ज़रूर जुड़िए ताकि आप हम हमारे साथ लगातार कॉन्टैक्ट में रहे, आपसे कोई इन्फॉर्मेशन मिस ना हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा तो लास्ट तक, और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर कीजिए। तो गाइज हम लोग सबसे पहले इस नोटिफिकेशन के ऊपर बात करेंगे जो कि आपके लिए बहुत ज़रूरी है, बहुत मायने रखता है, ठीक है, जो कि है आपका fee exemption से ऊपर, ठीक है, fee exemption से रिलेटेड है। तो इसमें हम लोग बात करेंगे। और सबसे पहले मैं आपको क्लियरली स्टेप बाय स्टेप आपको समझा दूं कि अगर आप एससी या फिर एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट हो और आप जुलाई 2021 साइकिल में न्यू एडमिशन लेना चाहते हो या री रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हो तो आपको एडमिशन फ़ी में छूट दिया जाएगा। उसके लिए आपको कुछ कंडीशन दिया गया है जिसको फुलफिल करना होगा। तो कंडीशन आपका नीचे में दिया गया है ए बी सी डी करके, ठीक है। तो ए नंबर कंडीशन जो है वो आपका ये कह रहा है कि कुछ ही ऐसे कोर्स है जिसमें आपको fee exemption दिया जाएगा, उन सभी प्रोग्राम का लिस्ट आपको दिया गया है, आपका जो है वो नीचे लिस्ट आपको मिल जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो। सीरियल नंबर भी दिया गया है, name of program, program code जैसे बी एस जी हो गया, बी कॉम जी हो गया, बी एस सी जी हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप नीचे आओगे तो आपका जो टोटल नंबर ऑफ लिस्ट है वो है 84, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से इन सभी प्रोग्राम में अगर आप एडमिशन लेते हो तो आपको फ़ीस में छूट दिया जाएगा, बस आपके पास एससी या फिर एसटी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर आते हैं। तो बी नंबर पॉइंट, जो आपका बी नंबर पॉइंट है वो कह रहा है कि ये जो स्कीम है और सर्टिफिकेट और डिप्लोमा प्रोग्राम के लिए नहीं है या फिर डिग, या फिर डिग्री डिग्री प्रोग्राम का पार्ट, ठीक है। और साथ ही साथ आपको ये भी बता दिया गया है कि अगर आप एक ही साथ दो प्रोग्राम में हिस्सा ले रहे हो, लाइक एक आपका सर्टिफिकेट प्रोग्राम हो गया और एक आपका अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम हो गया, तो ऐसे में इस कंडीशन में आपको किसी एक में ही बेनिफिट दिया जाएगा। और अगर आप ऐसे में दो एप्लीकेशन के ऊपर क्लेम करते हो देन आपका दोनों रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो प्लीज़ ऐसा करने से आप लोग ज़रूर बचें, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर, जो कि है आपका सी नंबर पॉइंट, ठीक है। तो सी नंबर पॉइंट में आपको बताया गया है कि अगर आपके पास एससी या फिर एसटी का सर्टिफिकेट है तो आपको ये एडमिशन टाइम अपलोड करना होता है ऑनलाइन, ठीक है, सॉफ्ट कॉपी। और ये सर्टिफिकेट जो है आपका सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा इशू किया गया होना चाहिए और जैसे ही आप इसको अपलोड कर दोगे तो इसे ऑनलाइन ही वेरीफाई कर लिया जाता है, ठीक है। तो चलिए आप बढ़ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर, जो कि है आपका डी नंबर पॉइंट, ठीक है। डी नंबर आप देख पा रहे होगे। तो डी नंबर में बोला गया है कि जिस भी प्रोग्राम में आप एडमिशन ले रहे हो तो उसके लिए आपको कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, जैसे आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन या फिर आपका एज लिमिटेशन, ठीक है। तो वो सब आपको कंप्लीट करना पड़ता है। और नेक्स्ट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पे आपका डाउट बहुत आएगा, इसलिए मैं यहाँ पे ही आपको क्लियर कर दूंगी, ठीक है। ई नंबर पॉइंट इसमें बोला गया है कि अगर आप एससी या फिर एसटी कैटेगरी के अंदर आते हो और अगर आपने एडमिशन टाइम फ़ी नहीं दिया होगा देन आपको री रजिस्ट्रेशन इस जुलाई twenty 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 one session के लिए री रजिस्ट्रेशन करवाना है, देन आपको अभी भी फ़ी नहीं लगेगा। लेकिन अगर आप एस सी एस टी के स्टूडेंट होते हुए भी अगर आपने फ़ीस दिया होगा एडमिशन टाइम, देन आपको री रजिस्ट्रेशन टाइम भी फ़ी देना होगा, ठीक है। तो और एफ नंबर नेक्स्ट पॉइंट आपका जो है वो F number F number point है आपका कि अगर आप गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट या और आप प्राइवेट सेक्टर आप देख सकते हो क्लियरली इस तरीके के अगर आप एम्प्लॉय हो देन आपको ये fee exemption का जो छूट है वो नहीं दिया जाएगा, ये क्लियरली आपको बता दिया गया है। देन नेक्स्ट पॉइंट जो है आपका जी नंबर पॉइंट वो है कि अगर आप पहले से ही किसी सोर्सेस या एजेंसी से scholarship ले रहे हो तो ऐसे में भी आपको fee exemption का छूट नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो इसका लिंक मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, वहां से डाउनलोड करके आप लोग क्लियरली खुद से पढ़िए, ठीक है। तो चलिए अब बढ़ जाते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन के ऊपर, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट ये नोटिफिकेशन है आपका कि अगर आपने अपना असाइनमेंट गूगल फॉर्म के थ्रू आप यहाँ पर देख सकते हो सबमिट किया होगा, ये रीजनल सेंटर के, ये रीजनल सेंटर dehradhun की तरफ से जारी किया गया है, ठीक है। तो अगर आपने ऑनलाइन मोड गूगल फॉर्म के थ्रू अपना असाइनमेंट सबमिट किया होगा देन आपका जो है स्टेटस दे दिया गया है यहाँ पे, ठीक है। तो आप अपना नेम चेक कर लीजिए, program enrolment number course code दिया गया है, इस तरीके से ये स्टेटस दे दिया गया है। ये टेंटेटिव है, ठीक है। मीन्स अगर कोई स्टूडेंट जो बच गए होंगे तो बाद में उनको इस लिस्ट में उनका नाम डाल दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग अपना नाम चेक कीजिए और आप अपना स्टेटस देख लीजिए, ठीक है। तो बढ़ते हैं अब नेक्स्ट नोटिफिकेशन के ऊपर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट। तो गाइज अब हम लोग बात करेंगे एग्ज़ाम फॉर्म के ऊपर या फिर आपका री रजिस्ट्रेशन हो, ठीक है। तो बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट आ रहा था कि री रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट एक्सटेंड करेगा या फिर नहीं, या फिर फॉर्म का लास्ट डेट एक्सटेंड करेगा या नहीं। तो मैं आपकी यादें ताज़ा करवा दूँ कि आपका फॉर्म और री रजिस्ट्रेशन दोनों का जो डेट है वो थर्टी ऑफ़ जून तक है, ठीक है। तो आप लोग ये कहा नहीं जा सकता कि फॉर्म का डेट एक्सटेंड करेगा या नहीं। और री रजिस्ट्रेशन का बात रहा तो आप लोग टाइम रहते हुए री रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। असाइनमेंट का जो लास्ट डेट है वो मे भी एक्सटेंड कर सकता है, बट फॉर्म का कहा नहीं जा सकता, हम लोग वेट कर सकते हैं, ठीक है। तो वेट मत कीजिए और आप अपना फॉर्म सबमिट कर लीजिए। आज ट्वेंटी नाइन ऑफ़ जून हो गया, तो कल तक आपका लास्ट डेट दे दिया गया है, तो लास्ट डेट के रहते हुए आप लोग अपना फॉर्म सबमिट कर लीजिए। आपका पर कोर्स का जो है आपका जो फ़ी है फॉर्म का वो टू हंड्रेड दे दिया गया है, ठीक है, बढ़ा दिया गया है पिछले बार से फिफ्टी रुपीज़, जो कि गलत बात है। और फिर भी आप अपना जो दूसरा अब दूसरा तो कुछ ऑप्शन है नहीं, तो फॉर्म तो फिल करना होगा, तो आप लोग फटाफट से अपना फॉर्म फिल कर लीजिए, लास्ट डेट कल है, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, and don't forget to subscribe this channel, okay. तो thank you, take care, bye bye.